हेलो डियर स्टूडेंट्स, अभी हम कर रहे हैं 6th Class के लिए NCERT math chapter number 1 Knowing Our Numbers try these है पेज नंबर 5 पर, जिसमें दो सम्स है, ये है करने हमें असेंडिंग ऑर्डर में, और जो नीचे वाले पार्ट्स के दो सम्स है इन्हें करना है हमें डिसेंडिंग ऑर्डर के अंदर। और उसके बाद इन दो पार्ट्स को, मतलब दो क्वेश्चंस के दो दो पार्ट को करने के बाद आपको 10 और एग्जाम्पल्स अपने बनाने हैं और उनको असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। वैसे तो स्लैश का मतलब हुआ कि इसे असेंडिंग में या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना है, लेकिन आप ऐसा कर सकते हैं कि 10 एग्जाम्पल है, इन 10 एग्जाम्पल्स को आप 5 को असेंडिंग ऑर्डर में कर दो और 5 जो है उसे डिसेंडिंग ऑर्डर में कर दो, और अगर चाहें तो 10 के 10 को असेंडिंग और डिसेंडिंग दोनों ऑर्डर में आपको कर देना चाहिए। तो मैं जो है यहाँ पर आपको सिर्फ इस वीडियो के अंदर असेंडिंग ऑर्डर में ये वाला पार्ट करवाऊंगा, ताकि अगर मान लिया ये आपके लिए एक नई चीज़ हो असेंडिंग ऑर्डर, वैसे तो सेकंड और थर्ड क्लास से स्टार्ट हो जाती है ये चीज़ असेंडिंग ऑर्डर और डिसेंडिंग ऑर्डर, लेकिन अगर आप इसमें नए हैं तो आपको सिर्फ एक पार्ट एक टाइप ही करनी चाहिए। जब आप ये चीज़ कर जाओ तो आप घंटे या 2 घंटे के बाद फिर से आप क्या है अगले पार्ट को कीजिए जिसमें डिसेंडिंग ऑर्डर है, ताकि ये मिक्सिंग ना हो और एक चीज़ अच्छे से आ जाए तभी आप दूसरी चीज़ को अच्छे से कर पाए। ठीक है, तो इसलिए मैं एक पार्ट यहाँ पे करवाऊँगा और जो इसके बाद जो 10 पार्ट्स और दिखाने हैं वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगा सॉल्यूशन के साथ। नहीं तो आप खुद के भी ऐसे सम्स बना सकते हैं, ऐसे कोई भी 5 नंबर लिख करके उन्हें असेंडिंग में और डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख सकते हैं। तो चलिए अब हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन के लिए कि हम इसको जो ये हमें दो पार्ट्स दिए हुए हैं इनको हम असेंडिंग ऑर्डर में लिखेंगे। Let us do. तो फर्स्ट का A part, given numbers are, मैंने चारों के चारों नंबर्स है ये वाले इसमें ले लिए, चारों नंबर लिख दिए। अब इनको हमें असेंडिंग ऑर्डर में करना है। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब है कि छोटे से बड़े के रूप में, मतलब सबसे पहले सबसे छोटा, फिर बचे हुए पार्ट्स में, बचे हुए नंबर्स में सबसे छोटा, फिर उसे, फिर बचे हुए पार्ट्स में सबसे छोटा, ये तरीका अपनाएंगे। अब आप ये देखेंगे कि यहाँ पर 4 नंबर है, ठीक है, 4 नंबरों के अंदर जो ये वाला नंबर है 847, और जो 571 है ये सबसे कम डिजिट, मतलब चारों डिजिट के अंदर ये तीन तीन डिजिट के है, बाकी दो दो डिजिट के है। इसका मतलब क्या हुआ कि 847 और 571 इनमें से हमें किसी एक को चुनना है जो सबसे छोटा नंबर होगा। तो उसके लिए हम स्टार्ट करते हैं लेफ्ट मोस्ट डिजिट से। इसका 8 है लेफ्ट मोस्ट डिजिट और इसका 5 है, तो जो छोटा डिजिट है वही तो छोटा होगा नंबर। तो 571 जो है सबसे छोटा हुआ है इन चारों नंबरों में। हम फिर 571 यहाँ पर लिख लेते हैं सबसे छोटा नंबर। और उसके बाद इन तीन नंबरों के अंदर ऑब्वियसली ये दोनों चार चार डिजिट के हैं और ये तीन डिजिट का है, तो फिर नेक्स्ट नंबर 847 होगा। ठीक है, अब हमें कंपैरिजन करना है इन दो नंबरों के अंदर। इन दो नंबरों के अंदर हम लेफ्ट मोस्ट डिजिट से स्टार्ट करेंगे। इसका लेफ्ट मोस्ट डिजिट 9 है और इसका जो लेफ्ट मोस्ट डिजिट है वो 8 है। तो जो छोटा है वही तो वैल्यू सबसे छोटी होगी। इन दोनों के अंदर 8 जो छोटा डिजिट है, इसका मतलब हुआ कि इन दोनों में छोटा नंबर 8 वाला ये होगा। तो फिर थर्ड नंबर हमारी सीरीज में होगा 8320 और फिर चौथा नंबर होगा वो है 9754। ये हो गया असेंडिंग ऑर्डर के अंदर, जिसमें सबसे छोटे से स्टार्ट करके सबसे बड़े तक हम गए हैं। क्लियर हुआ, समझ में आया ना? और अगर नहीं आया, कभी भी कोई दिक्कत है तो आप वीडियो पॉज करके बैक जा करके दोबारा से इसको देख सकते हैं। ये तो फ़ायदा होता है वीडियो का। ये पार्ट हो गया, अब करते हैं दूसरा पार्ट। अब है सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट के अंदर इसमें चार डिजिट है, इसमें पाँच डिजिट है, इसमें भी पाँच डिजिट है और इसमें भी पाँच डिजिट है। पाँच डिजिट का मतलब क्या हुआ, टू एक डिजिट हो गई, फिर दो, थ्री, फोर, फाइव, पाँच डिजिट है, एक थ्री है, दो एट है, एक जीरो और एक टू है। इसी प्रकार से इसके अंदर भी पाँच डिजिट है, एक थ्री है, एक सिक्स है, एक फाइव है, एक जीरो और एक वन है। और इसी तरह से इसमें फाइव और इसमें फोर डिजिट्स है। तो हमें तो सबसे छोटा डिजिट लिखना है ना असेंडिंग ऑर्डर में करने के लिए, तो चार डिजिट का ऑब्वियसली सबसे छोटा डिजिट होगा, क्योंकि बाकी के दोनों तीनों जो है ये पाँच पाँच डिजिट के हैं।
तो नाइन एट ज़ीरो वन हमारा पहला नंबर होगा इस असेंडिंग ऑर्डर की सीरीज में, एक नंबर हो गया। अब हमें कंपैरिजन करना है इनके अंदर, तो फिर हमें लेफ्ट मोस्ट डिजिट को कंपेयर करना होगा। इसका लेफ्ट मोस्ट डिजिट टू है, इसका लेफ्ट मोस्ट डिजिट थ्री है और इसका लेफ्ट मोस्ट डिजिट भी थ्री है। अब आप बताइए कि इनमें सबसे छोटा नंबर कौन सा होगा? सोचा आपने? वेरी गुड। तो अगर आपने ये सोचा है कि टू वाला, ऑब्वियसली टू वाला ही इन तीनों नंबरों के अंदर सबसे छोटा होगा, क्योंकि थ्री तो टू से बड़ा ही होता है। तो हमारी जो नेक्स्ट नंबर जो इस सीरीज में आने वाला है वो होगा ये टू फाइव सेवन फाइव वन, मतलब twenty five thousand seven hundred fifty one. Is that clear? इसके बाद हमें कंपैरिजन करना है इनके अंदर। इनका लेफ्ट मोस्ट डिजिट तो दोनों का थ्री है, तो फिर हमें सेकंड नंबर लेफ्ट से स्टार्ट करना है, मतलब ones, tens, hundred, thousand place को हम अब हम कंपेयर करेंगे। पहले टेन थाउजेंड प्लेस को कंपेयर किया जिसमें दोनों थ्री थे, सेम नंबर थे। तो थाउजेंड प्लेस के अंदर इधर सिक्स है और इधर थाउजेंड प्लेस पर एट है। इसको देखें अगर हम कंपेयर करने के लिए, तो फिर सिक्स जो है छोटा नंबर है एट के मुकाबले में। इसका मतलब जो नेक्स्ट हमारा जो नंबर आने वाला है सीरीज में वो ये, और फिर नेक्स्ट होगा ये। क्लियर हुआ? पहले हमने लिखा सबसे छोटा नंबर, <clears throat> फिर बचे हुए तीन नंबरों में सबसे छोटा नंबर लिखा जो कि ये वाला था। तो ये तो देखो, ये तो पहले ही इन्होंने क्या किया है, असेंडिंग ऑर्डर के अंदर लिखा हुआ है। लेकिन फिर भी अगर ये इस फॉर्म में ना होता तो भी आप इसी तरीके को अपनाते। क्लियर हुआ? फिर क्या हुआ, तीन नंबर बच गए, तीन नंबरों में सबसे छोटा नंबर जो था वो ये निकला, तो हमने लिख दिया। फिर दो नंबर बचे, इन दो नंबरों को लिखने के बाद इनमें सबसे छोटा नंबर जो था हमने वो लिख दिया जो कि ये वाला था, और फिर बचा हुआ नंबर लिख दिया। तो ये हुआ असेंडिंग ऑर्डर के अंदर। होप सो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई दिक्कत है तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मुझसे आप कह सकते हैं कि सर इसमें हमें दिक्कत है कि ये कैसे होगा। पूरी कोशिश करूंगा आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की। Thank you students for watching your own video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम करेंगे क्वेश्चन नंबर टू ट्राई दीज का, इस पेज नंबर फाइव के ट्राई दीज के क्वेश्चन नंबर टू को हम करेंगे। Always have a great time. Bye.